तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, नीदर बर्ड अपने क्लैन को वापस लौट जाती है और वहीं स्पैरो एल्डर Muchen को दो महीने का समय देते क्योंकि इनका भी यही मानना था कि Muchen का जो फ़िलहाल का स्ट्रेंथ है, ये उतना क्वालिफाइड नहीं है कि जो चार लोगों को डिवाइन बीस्ट वाले एरिया में जाने का मौका मिल रहा था, ये जा पाए। अब आगे। Muchen भी इधर डिसाइड कर चुका था कि दो महीने बाद मैं नीदर बर्ड क्लैन जाऊँगा और इसे मालूम था कि अगर वो दो लोग लियो किंग से ज़्यादा क्वालिफाइड है तो वो आराम से सॉवरिन सेवन स्टार पर होंगे। तो एटलीस्ट इसे सॉवरिन सिक्स स्टार पर तो जाना ही पड़ेगा और इसे नीदर बर्ड का हेल्प भी करना था ताकि वो अनडाइंग बर्ड का इनहेरिटेंस हासिल कर पाए। Muchen फ़िलहाल कहता कि मैं सॉवरिन सिक्स स्टार में ब्रेक थ्रू कर सकता हूँ, क्योंकि मेरी एनर्जी लगभग लगभग पीक की तरफ़ बढ़ रही है। पर ये मंडेला से कहता है, इसके लिए मुझे तुम्हारी ज़रूरत लगेगी। मंडेला कहती है, कुछ भी कहो। और ये बोलता है कि मुझे दस लाख सॉवरिन स्पिरिचुअल लिक्विड चाहिए। मंडेला तुरंत ही कहती है, टेंशन मत लो, मैं किसी को बोल देती हूँ, तुम्हें लिक्विड मिल जाएगा। और ये Muchen से कहती है कि तुम्हें मैं कुछ एरे मैप्स भी दूँगी, जैसे कि हेवनली ग्रेड का, अगर तुम इन्हें बना पाओ तो। और अगर Muchen हेवनली ग्रेड का स्पिरिचुअल एरे बना लेगा तो ये आराम से सॉवरिन सिक्स सेवन स्टार को भी रोक सकता है। और Muchen इन्हें बताता है कि फ़िलहाल तो इसे नहीं आता है, पर इन दो महीनों में ये उन्हें भी सीख लेगा, क्योंकि इसे कुछ सिमिलैरिटीज फाइटिंग स्पिरिट और स्पिरिचुअल एरे के बीच में पता चल चुका था। और मंडेला भी कहती कि अगर तुम लैंड ऑफ़ डिवाइन बीस्ट में एंटर कर पाए तो तुम्हारे पास चांसेस रहेंगे कि तुम्हारा ये जो ड्रैगन फिनिक्स स्क्रिप्चर है उसके सेकंड लेवल पर तुम जा पाओ, क्योंकि Muchen अभी भी ड्रैगन फिनिक्स स्क्रिप्चर को फ़र्स्ट लेवल तक ही मास्टर कर पाया है और उसी की मदद से इसकी ड्रैगन फिनिक्स बॉडी और ज़्यादा इवॉल्व हो सकती है, क्योंकि first level of dragon phoenix scripture में आप बस रियल ड्रैगन और रियल फिनिक्स के स्पिरिट्स को एक्टिवेट कर पाते हो। सेकंड लेवल में ये अपने फॉर्म्स को चेंज करने लगे, क्योंकि इसके लिए Muchen को ब्लड इसेंस चाहिए होगा डिवाइन बेस्ट का, और वो वहीं पर मिल सकता था। और मंडेला भी कहती है कि वो जो स्पिरिचुअल डाइटी लिक्विड है अब मुझे भी एब्जॉर्ब करना पड़ेगा, ताकि अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम है तो मैं तुम्हारी हेल्प कर पाऊँ, क्योंकि नीदर बर्ड क्लैन काफी स्ट्रांग है। और ये Muchen को बस इतना ही कहती कि बाकी चीजों को छोड़ो, बस तुम फोकस करो सॉवरिन सिक्स स्टार में ब्रेक थ्रू करने का। मंडेला का एक कल्टीवेशन जोन था जहां पर ये Muchen को लेकर आती है। यहाँ पर स्पिरिचुअल एनर्जी काफी ज्यादा डेंस फॉर्म में था और Muchen यहाँ पर बैठकर कल्टीवेट करना शुरू कर देता है। पांच दिनों तक ये अपनी बॉडी को परफेक्ट स्टेट पर लेकर जाता है और उसके बाद सॉवरेन स्पिरिचुअल लिक्विड यूज करना शुरू कर देता है। इस दौरान धीरे धीरे दस दिन निकल चुके थे और Muchen दो लाख सॉवरेन लिक्विड्स एब्जॉर्ब कर लिया था, पर अभी भी इसका लेवल उतना नहीं हुआ था। एक महीना धीरे धीरे निकल जाता है और पांच लाख स्पिरिचुअल लिक्विड्स ये एब्जॉर्ब कर चुका था। इधर सीन शिफ्ट होता है, मंडेला वगैरह को दिखाया जाता है और उसके साथ में तीनों किंग्स थे, क्योंकि डेढ़ महीने से ज्यादा का समय हो चुका था और अभी तक Muchen बाहर नहीं आया था।
मंडेला बस शांत खड़ी थी, इसे मालूम था इतना आसान भी नहीं होता है ब्रेक थ्रू करना। और नीदर बर्ड क्लैन वाले बीच बीच में अपने लोग भेजते रहते थे, पर मंडेला और स्पैरो एल्डर मिलकर के दोनों तरफ से उन्हें डाइवर्ट कर देते थे। और वहीं इधर मंडेला अर्थली सॉवरेन के अपर लेवल में कुछ दिनों पहले ही एडवांस कर चुकी थी और प्लस इसके पास वो पिरामिड टावर है, तो अर्थली सॉवरेन के अपर लेवल का बंदा शायद ही इसे हरा पाए। इधर Muchen जहां पर कल्टीवेट कर रहा था, फाइनली इसकी स्पिरिचुअल एनर्जी काफी तेजी से बढ़ती है। सॉवरेन सिक्स स्टार पर अब ये पहुंच चुका था। जब ये बाहर आता है तो बहुत सारे लोग इसे कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं और बाहर आते ही Muchen को पांच डिफरेंट स्क्रॉल्स मंडेला देती है और बताती है कि इनमें से दो दो हैं वो हेवनली ग्रेड के हैं और बाकी तीन भी अर्थ ग्रेड में हाई रैंक के स्पिरिचुअल एरे थे। जैसे कि एक का नाम लोटस स्पिरिचुअल स्वॉर्ड एरे, दूसरे का नाम टियान लुओ एरे और तीसरे का नाम अनपेरिशेबल एडमिराल्टी एरे। और बचे बाकी दो, एक हेवनली ग्रेड लो रैंक का हेवेंस डिवाइन सील और वही दूसरा हेवनली ग्रेड का ही गॉड पनिशमेंट एरे। Muchen भी अब काफी ज्यादा एक्साइटेड था। मंडेला बताती कि हेवेंस ग्रेड में मैं हाई लेवल के ढूंढना चाहती थी पर उतना समय था नहीं। पर Muchen इसे शुक्रिया बोलता है कि इतना भी काफी है, क्योंकि अगर मंडेला मान लो हेवनली ग्रेड के मिड ग्रेड या हायर ग्रेड के स्पिरिचुअल आर्ट्स ढूंढ भी लेती स्पिरिचुअल एरे, पर Muchen अभी उन्हें मास्टर भी नहीं कर पाता। और मंडेला एक और चीज बताती है कि वो जो गॉड पनिशमेंट एरे है वो इनकम्प्लीट एरे है, तभी वो हेवनली ग्रेड के लो रैंक पर है। इसके साथ दो और स्क्रॉल हैं, अगर वो दोनों तुम मर्ज कर लो, अगर फ्यूचर में मिल जाए तो तुम उससे अर्थली सॉवरेन के अपर लेवल के भी बंदे को मार सकते हो। दो हफ्ते और बचे थे Muchen के पास नीदर बर्ड क्लैन जाने के लिए, और फिलहाल यहाँ से निकलकर ये अपने नाइन नीदर पैलेस में चला जाता है, जहां पर ये वो जो हेवनली ग्रेड के स्पिरिचुअल एरे वगैरह थे उन्हें समझने लगता है। शुरुआत में कई बार फेल होता है, पर धीरे धीरे ये इन्हें मास्टर करने लगता है। प्रैक्टिस कर ही रहा था तभी इसे फील होता है कि कोई आया है, तो ये अंदर आने को बोलता है। दो लड़कियां इस कोर्ट यार्ड में आती हैं, ये थी टांग बिंग और टांग रो। और टांग बिंग से थोड़ा डांटती है कि ये जो तुम कर रहे हो पूरा नाइन इधर पैलेस हिल जा रहा है, क्या तुम अपने ही पैलेस को डिस्ट्रॉय करना चाहते हो? और उसके बाद ये कहती है कि डोमिनेटर तुम्हें बुला रही थी क्योंकि नीदर बर्ड क्लैन तुम्हें कल निकलना है। टांग बिंग इस दौरान ये भी पूछती कि क्या तुम सिस्टर नाइन नीदर को वापस लेकर आ पाओगे? दोनों उन्हें काफी मिस कर रही थी। Muchen इनसे कहता भी है टेंशन मत लो, मैं नाइन नीदर को लेकर ही वापस आऊंगा। इस दौरान ये एक स्पेस रिंग Muchen को देती है जिसमें पंद्रह लाख सॉवरेन लिक्विड्स थे। Muchen भी हैरान हो जाता है कि रहने दो ये मैं क्या करूंगा फिलहाल, पर ये कहती है स्पिरिचुअल लिक्विड्स तो तुम ही लोगों के लिए है ना, बाकी लोगों का तो काम हो ही जा रहा है। Muchen हंसता है और इसे एक्सेप्ट कर लेता है और फिर से इसे कहता है टेंशन मत लो, मैं नीदर को वापस लेकर आऊंगा। अब यहाँ पर नाइन नीदर क्लैन के बारे में बताया जाए कि पूरे ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में ये फर्स्ट क्लास का क्लैन माना जाता है। इनकी काफी इज्जत भी है क्योंकि डिवाइन बीस्ट की कैटेगरी में इनका ब्लड लाइन वगैरह काफी प्योर माना जाता है। और नाइन नीदर वर्ल्ड एक अलग स्पेशल क्लैन प्लेन में एग्जिस्ट करता है। और ये भी कहा जाता है कि प्रीमोर्डियल एज में जो नाइन नीदर बर्ड क्लैन है एक लोअर प्लेन से आया था। शुरुआत में काफी कम थे, पर धीरे धीरे इनकी संख्या बढ़ती गई और एक पावरफुल फोर्स बन के उभरे और समय के साथ इन्होंने अपने lower plane great thousand world से लिंक भी कर लिया। और फिलहाल नीदर बर्ड क्लैन के एक एरिया को दिखाया जाता है, एक ब्लू स्टोन स्क्वायर पर कई सारे एल्डर्स वगैरह बैठे हुए थे और इनकी शायद किसी बात पे बहस चल रही थी। और एक एल्डर इस दौरान बोलते कि ये सही नहीं है, कितने समय बाद हमारे क्लैन में कोई प्योरेस्ट ब्लड लाइन के साथ आया और इसने भी एक छोटे बच्चे के साथ ब्लड लिंक बना लिया। ये थे एक ग्रीन रोब्ड एल्डर, हमें फोर्सफुली इनके लिंक को तोड़ना पड़ेगा। दूसरा एल्डर भी कहता कि अगर वो बंदा हेवन लॉर्ड डोमेन में है और डोमिनेटर उसे प्रोटेक्ट भी कर रही है, फिर भी हम उसे हरा सकते हैं। पर वह स्पैरो एल्डर अब Muchen का साथ देते थे और ये कहते हैं पर वो Muchen काफी टैलेंटेड है, इवन उसके पास तो रियल फिनिक्स का भी पावर है। मुझे तो ये भी लगता है कि वो जिंग या और किंग जुआन को भी हरा सकता है। पर बाकी लोग कहते हैं लेकिन आप ही ने तो कहा था कि वो सॉवरेन फाइव स्टार पर है, तो क्या मतलब है, लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट में और भी लोग होंगे उसे हरा सकते हैं। वहीं पर इधर बैठी थी, उसका चेहरा उतरा हुआ था और इसके थोड़ा आगे में इसके फादर टियान हुआंग भी बैठे हुए थे जो कि यहाँ के लीडर थे। और वो ग्रीन एल्डर इस दौरान क्लैन लीडर से कहता भी कि आप डिसाइड करो कि हमें किसे भेजना है, जियांग या या किंग जुआन को। पर स्पैरो एल्डर कहते हैं लेकिन मैंने उस Muchen को वादा किया है कि अगर वो यहाँ पर आता है और जियांग या और किंग जुआन को हरा देता है तो हम जो फोर्थ स्पॉट है उसे दे देंगे। पर तभी दूसरा एल्डर कहता अगर वो यहाँ पर आया तो हम उसे छोड़ेंगे नहीं, इवन अगर उसकी क्लैन की डोमिनेटर भी आई हुई हो तो भी। इधर नीदर बर्ड सोच रही होती कि शायद Muchen को मैंने जैसा कहा था उसने हेवन लॉर्ड डोमेन छोड़ दिया होगा। अब ये रिलैक्स फील ही कर रही थी। तभी इसके पापा यानी टियान हुआंग अंकल दूर के एक डायरेक्शन में देखते हैं जहां पर स्पेस में थोड़ा फ्लक्चुएशन होता है और दो लोग प्रकट होते हैं, दोनों को ये पहचान जाती। और इधर Muchen कहते एल्डर्स आप लोग कैसे हो, और दूसरी मंडेला थी। अब लोग Muchen को ध्यान से देखते तो ये वही Muchen जिसके साथ लॉर्ड नाइन नीदर ने ब्लड लाइन बॉन्ड बनाया है, ये तो काफी वीक दिख रहा है और इसकी इतनी हिम्मत कि यहाँ पर आ भी गया। अब वो ग्रीन एल्डर कहते हैं तो तुम हो Muchen, मैं भी सरप्राइज हूँ कि तुम यहाँ पर आ गए, हम तो यही कहेंगे कि बॉन्ड तोड़ दो और तुम यहाँ से फिर जा सकते हो। पर टियान हुआंग एल्डर यानी क्लैन लीडर Muchen को ध्यान से देख रहे थे और एकदम शांत थे। नीदर बर्ड को लगता है शायद इसके पापा रोक दे ये मैटर को, पर इसके फादर बीच में पड़ते ही नहीं क्योंकि भाई ये क्लैन लीडर है और ऐसे ही कोई डिसीजन नहीं ले सकते। इधर मंडेला गुस्से में कहते कि Muchen मेरे सेक्ट का है, कोई हाथ तो लगा के दिखाए। ग्रीन एल्डर कहता है तुम काफी बड़ी बात करती हो, हमारे टेरिटरी में आकर हमारे सामने तानाशाही, और ये अपने ऑरा को रिलीज करते हैं। पर जैसे मंडेला अपने ऑरा को रिलीज करती है इनका ऑरा सप्रेस होने लगता है। इवन स्पैरो एल्डर भी हैरान थे कि दो महीने पहले डोमिनेटर का लेवल अर्थली सॉवरेन के अपर लेवल के हाफ स्टेप पर था, पर अब ये अपर लेवल पर पहुंच चुकी है। इवन जो क्लैन लीडर वो भी हैरान थे क्योंकि भी इनका भी पावर सेम लेवल पर था और क्लैन लीडर इससे अच्छे से बात भी करते हैं। और मंडेला कहती है देखिए क्लैन लीडर, मैं Muchen को इसलिए लेकर आई हूँ क्योंकि हमने जबान दिया, उम्मीद है कि आप लोग फेयर डिसीजन लोगे। ग्रीन एल्डर अब कुछ बोलता नहीं क्योंकि पावर लेवल में ये वैसे भी वीक था। और इस दौरान Muchen की बात अब क्लैन लीडर से होती है और ये इन्हें ग्रीट करता है और ये कहते भी हैं कि मैं तुम्हें ब्लेम नहीं करता न तो नीदर को, क्योंकि वो ब्लड लाइन बॉन्ड तुमने डेंजरस सिचुएशन में बनाया था, हालांकि इससे इसके फ्यूचर के इवोल्यूशन पर फर्क पड़ रहा है, पर अगर ये अनडाइंग बर्ड की इसेंस को प्राप्त कर ली तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और जो इम्प्योरिटी है वो भी खत्म हो जाएगा। और ये पूरा मैटर बताते हैं कि लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट में काफी भयंकर फाइट होने वाला है और ये Muchen को दो ऑप्शन देते हैं। पहला ऑप्शन वही है कि जो स्पैरो एल्डर ने कहा था, यानी तुम्हें फाइट करना पड़ेगा। दूसरा ये है कि तुम ये बॉन्ड डिसॉल्व कर लो और तुम्हें यहाँ पर दस साल रहना पड़ेगा क्योंकि तुमने नीदर का हेल्प किया और शायद ये बॉन्ड तोड़े भी ना, ऐसा इनका इशारा था। Muchen पहले वाले ऑप्शन को चुनता कि मैं फाइट करूंगा। अब यहाँ पर जियांग या और किंग जुआन को दिखाया जाता है, दोनों Muchen की तरफ देखते हैं और क्लैन लीडर भी कहते हैं कि तुम दोनों फाइट कर सकते हो, पर ये दोनों सोचते हैं कि हम मिलके क्यों फाइट करें, ये बंदा वैसे भी सॉवरेन सिक्स स्टार के इनिशियल लेवल पर है। जियांग या कहता है कि देखो किंग जुआन, तुम मुझसे आधे स्ट्रोक बैटल में हार गए थे, तो पहले तुम जाके फाइट कर लो। किंग जुआन खुश तो नहीं, पर अब ये करे भी तो क्या, तो ये Muchen के सामने एरिना में एंटर कर जाता है। आते ही Muchen से एकदम प्यार से कहता है कि अगर मैं तुम्हारे जगह रहता तो जो दूसरा वाला शर्त था, यानी दस साल यहीं पे रहने का, मैं वो मान लेता। Muchen हंस के कहता, सुझाव के लिए शुक्रिया, पर मुझे जो करना है मैं वही करूंगा। किंग जुआन को भी गुस्सा आता है। अब ये अपनी ऑरा रिलीज करता है और जैसे ही अपनी ऑरा रिलीज करता है पूरा स्पेस ठंडा पड़ने लगता है, पूरा एरिना ही बर्फ से ढक जाता है। इस किंग जुआन का जो पावर लेवल सॉवरेन सेवन स्टार के काफी करीब था और ये अपने आई शेक्सपियर बनाता है, Muchen पर अटैक करता है, पर Muchen भी अपने स्पिरिचुअल एनर्जी से इस अटैक को गला देता है। किंग जुआन इधर अचानक से गायब होता है, Muchen भी तैयार था और पलक झपकते ही एक स्पेस खुलता है और वहां से फिर से कई सारे स्नो वाले अटैक Muchen की तरफ बढ़ते हैं और वो जो बर्फ थे Muchen को घेरने लगते। इधर दूसरी तरफ से किंग जुआन प्रकट होता है और ये काफी निराश था कि इस Muchen को तो मैंने इतनी आसानी से हरा दिया और एक ही अटैक में अब मैं इसे इंजर्ड कर सकता हूँ। पर तभी अचानक से Muchen की बॉडी से गोल्डन रेज बाहर निकलती है और वो जो आइस लेयर जिससे Muchen ट्रैप था वो तुरंत ही पिघल जाता है। इस दौरान जब ये Muchen के बैक पर देखता है तो कई सारे ड्रैगन के मार्क इसे दिखाई देते हैं और Muchen भी एक पाम अटैक किंग जुआन के चेस्ट की तरफ बढ़ा देता है। किंग जुआन हंसता है कि तुम मेरे साथ क्लोज रेंज में फाइट करना चाहते हो, लगता है तुम्हें मरना है, क्योंकि भाई ये लोग बीस्ट हैं और बीस्ट का पावर लेवल यानी फिजिकल बॉडी नॉर्मल लोगों से तो स्ट्रांग होती ही है। पर Muchen को फर्क नहीं पड़ता है। नीदर बर्ड क्लैन के बाकी भी लोग हंस रहे थे कि लगता है ये बच्चा पागल है। किंग जुआन भी अपने क्लॉ अटैक को Muchen की तरफ बढ़ाता है। दोनों अटैक एक दूसरे से टकराते हैं और इनके कोलिजन से पूरा स्पेस ही थरथरा जाता है और यहाँ से Muchen टस से मस नहीं होता। लोग हैरान थे कि यार इस बंदे की बॉडी एक बीस्ट बॉडी के समान है, पर किंग जुआन फिर भी कहता कि तुम कितने देर तक संभाल पाओगे। किंग जुआन अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को और ज्यादा यूज करता है और Muchen भी अब अपने ड्रैगन फिनिक्स बॉडी को लिमिट तक पुश करने लगता है। लगातार ये लोग अब क्लोज रेंज में फाइट कर और हर बार स्पेस हिल जाता था। किसी को विश्वास नहीं हो रहा था कि ये बंदा अपनी फिजिकल बॉडी से किंग जुआन को बराबर का टक्कर दे रहा है और एक अटैक के दौरान दोनों कुछ कदम पीछे फेंक दिए जाते हैं। जिंगिया भी दूर से इस सीन को देख रहा था और स्माइल कर रहा था कि फाइनली कुछ तो इंटरेस्टिंग हो रहा है, पर अभी भी इतना काफी नहीं कि चौथे स्पॉट को ले पाए। किंग जुआन अब सीरियस हो जाता है कि बैटल मुझे जल्दी खत्म करना पड़ेगा और ये Muchen की तारीफ भी करता है कि मुझे माफ करना, मैंने तुम्हें मिस जजमेंट कर दिया था, तुम सच में काफी स्ट्रांग हो और अब मैं तुमसे फाइट करने के लिए अपना फुल फोर्स यूज करूंगा। किंग जुआन अब अपने डिवाइन बीस्ट फॉर्म को एक्टिवेट कर देता है। ये था नाइन नीदर फ्रॉस्टी स्पैरो। लोग भी हैरान थे, इस Muchen ने किंग जुआन को इस लेवल पर फोर्स कर दिया कि इसे अब अपना एक्चुअल बॉडी यूज करना पड़ रहा है। किंग जुआन अपने पाम के सेंटर पर आइस फोर्स को इकट्ठा करता है और इससे एक धनुष बना देता है और एक बाण का संधान करके, यानी मतलब समझ लो कुछ मंत्र पढ़ के ये Muchen की तरफ बढ़ा देता है और Muchen किधर भी भागता है, इसे डॉज भी कर, पर ये एरो रुकता नहीं है, Muchen को फॉलो करते रहता और जहां से भी ये एरो गुजरता था पूरे एरिया ही मानो वहां का फ्रीज सा हो जाता था। किंग जुआन समझ जाता है, ये तीन और बाण Muchen की तरफ बढ़ा देता है। Muchen को भी मालूम था अगर एक तीर रहता तो ये इसे रोक भी लेता, पर अब ये तीन से ज्यादा तीर है। ये बंदा लॉन्ग रेंज अटैक में भी काफी अच्छा है। Muchen फिलहाल किंग जुआन के करीब जाने की कोशिश करता है, पर किंग जुआन हंस रहा था और ये अपने विंग्स को एक्टिवेट करके पलक झपकते Muchen से हजार फीट की दूरी पर प्रकट होता है और एक और तीर Muchen की तरफ चला देता है। Muchen फिलहाल चारों तरफ से इन तीर से घिर चुका था, लगातार ये भाग रहा था और ये तीर इसका पीछा कर रहे थे। क्लैन मेंबर्स जब देखते तो ये एक चैन की सांस लेते हैं कि अब ये Muchen हार चुका है। ग्रीन एल्डर भी कहते, इनके चेहरे पर स्माइल था, मैंने तो पहले ही कहा था कि ये Muchen उतना क्वालिफाइड नहीं है। नीदर बर्ड भी देख रही थी कि Muchen फिलहाल डिसएडवांटेज में है, ये क्यों नहीं अपने सोलर अनडाइंग बॉडी को यूज कर रहा है। अगर ये यूज कर रहा होता तो इसकी ऐसी हालत होती ही नहीं। पर इस समय जो क्लैन लीडर टियान हुआंग थे वो Muchen को ध्यान से देख रहे थे, क्योंकि Muchen जो भाग रहा था एक पैटर्न में भाग रहा था और एक ऑरा ये जमीन के नीचे सेंस कर लेते हैं, क्योंकि ये पावर लेवल में काफी ऊपर थे और इनका अंदेशा सही था। Muchen नीचे में एक स्पिरिचुअल एरे बना रहा था और ये हैरान हो जाते ये बंदा एक स्पिरिचुअल एरे मास्टर भी है और बैटल के दौरान भी ये इतना शांत है कि एक एरे को ये फॉर्म कर ले रहा है। इधर Muchen स्क्वायर के सेंटर में रुक जाता है। किंग जुआन हंसता है, तो फाइनली तुम अब रुकी गए, चलो बैटल को खत्म करते हैं। और इस बार ये एक साथ दस तीर को Muchen की तरफ बढ़ा देता है, पर Muchen इसकी तरफ देखकर एक स्माइल देता है और कहता है अब हम गेम को खत्म करते हैं। ये जैसे अपने पैर को जमीन पर पीटता है पूरी जमीन को कोलैप्स कर जाती है और एक लाइट सभी लोग देख सकते थे और ये बोलता है टियान लुओ एरे एक्टिवेट। इधर बहुत सारे लोगों को समझ भी नहीं आता कि चल क्या रहा है। किंग जुआन भी काफी ज्यादा सरप्राइज था। ये अपने स्पैरो पर बैठता है और यहाँ से निकलने लगता है क्योंकि इसको काफी विश्वास था ये इसकी स्पीड काफी ज्यादा है। पर Muchen अभी भी स्माइल कर रहा था। Muchen अपने हैंड साइन को आगे बस बढ़ाता है और पूरा एरिया ही दस हजार फुट में एक शील्ड से कवर हो जाता है और शील्ड में से कई सारे चेन्स निकलने लगते हैं और जाले के समान किंग जुआन को घेर लेते हैं। किंग जुआन स्ट्रगल करता है और इसका जो ये स्पैरो था वो इस नेट में फंस जाता है। किंग जुआन भी भागने को देखता है पर बाकी जो चेन्स थे इसे बांध देते हैं। अब इसे समझ में आता है तो ये एक स्पिरिचुअल है। Muchen ये सब पहले ही प्लान करके बैठा था। क्या गजब का बंदा ये, कितना भी कोशिश करता है इन चेन्स को ये तोड़ नहीं पाता है। अभी किंग जुआन ये सब सोच ही रहा था तभी Muchen के आसपास एक फ्लक्चुएशन होता और Muchen फिलहाल अपने the great solar undying body को रिलीज कर देता है और ये तुरंत ही sovereign super power five sun spears attack बनाने लगता है। इसके भाले के आसपास पांच सन काफी तेजी से रोटेट कर रहे थे। किंग जुआन को भी मालूम था अगर ये अपना फुल पावर यूज भी कर तो शायद ही इस अटैक के सामने ये डिफेंड कर पाए। किंग जुआन को मालूम समय ज्यादा लगेगा और मैं कर भी नहीं पाऊँ। ये तुरंत ही चिल्लाता है कि जिंगिया अब तो सामने आ जाओ। जिंगिया भी सोचता है, इसे लगा था पहले कि किंग जुआन को ज्यादा टाइम नहीं लगेगा Muchen को हराने में, पर वैसा हुआ नहीं और इसे भी थोड़ा कम ही कॉन्फिडेंस लग रहा था कि ये अकेले Muchen को हरा पाएगा। पर अब ये बिना सोचे अपने रेड स्पीयर को बाहर निकाल और Muchen की तरफ बढ़ जाता है। इसने पूरे आउटकम सोच लिए थे कि अगर मान लो Muchen जीत भी तो काफी वीक रहेगा, तब मैं उसे हराकर चौथा स्पॉट ले लूंगा, पर वैसा कुछ हुआ नहीं था। सभी लोगों की नजरें अब Muchen पर थी। इवन क्लैन लीडर भी देख रहे हैं कि ये बंदा क्या करने वाला है। दो लोग और Muchen अकेला। जिंगिया इधर काफी तेजी से Muchen के करीब आ रहा था। Muchen की नजर किंग जुआन पर पड़ती है जो कि अभी भी स्ट्रगल कर रहा था। उसे देखकर ये स्माइल देता है और ये तुरंत हैंड सील्स बनाता है और कहता है लोटस स्वॉर्ड एरे एक्टिवेट, और तुरंत ही जमीन के नीचे से फिर से फ्लक्चुएशन होता है। अब इन्हें समझ में आता है कि Muchen ने एक ही साथ दो एरे बना लिए थे। टियानलू एरे के नीचे एक और एरे इसने छिपा के रखा था। इवन क्लैन लीडर भी इस चीज को फील नहीं कर पाए थे। बाकी लोग हैरान थे पर Muchen को फर्क पड़ता नहीं। लोटस स्वॉर्ड एरे से एक स्वॉर्ड निकलता है, यानी कि तलवार, जिस पर कि ग्रीन ऑरा मिक्स थी, और ये तलवार जियांग या की तरफ काफी तेजी से बढ़ने लगती है। और वही Muchen का जो दूसरा अटैक फाइव सन स्पीयर, उसे ये रोक देता है। इसने जानबूझकर अपने अनडाइंग बॉडी को यूज किया था ताकि जियांग या इस बैटल में आ सके। Muchen को पहले से मालूम, ये सुन करके लोग हैरान थे कि इसे मालूम था कि जियांग या बैटल में आएगा और इसने मेन जो अपना एरे था वो जियांग या के लिए प्रिपेयर किया था। इस बंदे का कॉम्बैट विल काफी स्कैरी है, ऐसा बहुत सारे एल्डर्स कहते हैं। इधर जियांग या का स्पीयर उस लोटस स्वॉर्ड से टकराता है और पलक झपकते जियांग या का डिफेंस जो था वो कोलैप्स कर जाता है और ये काफी दूर जाके गिरता है। बॉडी से इसके खून आने लगा था और अगर Mu Chen solar undying body के पावर को यूज करता तो शायद जियांग या बचता भी नहीं। और पलक झपकते Muchen ने इन दोनों को हरा दिया था और जियांग या को तो हराने में एक मिनट से भी कम का समय लगा था। नाइन इधर एक चैन की सांस लेती है। अब इसे समझ में आता है कि Muchen का पावर लेवल भी बढ़ चुका है और ये इसके बराबर लगभग पहुंच चुका है और शायद कुछ ही दिनों में ये इसे सरपास भी कर जाएगा। इधर वो ग्रीन एंडलर भी काफी ज्यादा सरप्राइज थे कि वो जो एरे था लोटस एरे वो ज्यादा ही पावरफुल था, शायद वो अर्थ रैंक में हाई रैंक का स्पिरिचुअल एरे था। इधर किंग जुआन उन चेन्स को ब्रेक कर लेता है और अब मन ही मन Muchen को काफी एडमायर करने लगता है और ये Muchen को सॉरी भी बोलता है, पर Muchen इसको मौका नहीं देता। ये तुरंत ही अपने स्पीयर से इस पर अटैक कर देता। किंग जुआन जब इसे देखता है तो ये अपने दांत पीसने लगता है और थोड़ा सा अपना ब्लड ऑरा यूज करके अपने आसपास एक टॉर्टोइज शील्ड बना देता है, पर वो जो Muchen का स्पीयर इसके शील्ड को भी ब्रेक कर देता है। किंग जुआन फाइनली बोलता है ठीक है तुम जीत गए। इसकी भी हालत Muchen ने काफी ज्यादा खराब कर दी थी। Muchen भी हंस के अब कहता है मुझे जिताने के लिए शुक्रिया। अब लोग इधर कहना भी शुरू कर देते कि ये बंदा नॉर्मल तो नहीं है और Muchen कहता है क्लैन लीडर मैं जो चौथी वैकेंसी है उसे सहर्ष स्वीकार करना चाहूंगा। सभी लोग, ज्यादातर तो लोग नहीं मानते, पर अब ये सहमत हो जाते हैं कि ये बंदा काबिल है लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट में एंटर करने के लिए। और ये जो लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट है ये काफी बड़ा है। अगर वहां पर Muchen सॉवरिन सेवन स्टार पर एंटर कर गया तो आगे में जो पावरफुल लोग मिलेंगे डिवाइन बीस्ट क्लैन वगैरह, उनसे ये फाइट कर पाएगा। स्पैरो एल्डर तो काफी सेटिस्फाइड थे और ये ग्रीन एल्डर से कहते हैं अब तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। ग्रीन एल्डर कहता है ठीक है ये बंदा सही है, पर फिर भी इसके पास हमारा ब्लड लाइन नहीं है। पर स्पैरो एल्डर कहते लेकिन नीदर के साथ तो इसका ब्लड बॉन्ड है तो ये एंटर कर सकता है। सभी की बातें क्लैन लीडर सुन रहे थे और ये सीधा कहते क्योंकि तुमने जियांग या और किंग जुआन को हराया है तो चौथा स्पॉट तुम्हारा है। Muchen भी इन्हें शुक्रिया बोलता है और क्लैन लीडर भी Muchen की तारीफ करते हैं क्योंकि ये अब समझ रहे ये Muchen कई सारे बाधाओं को पार कर ये बंदा फ्यूचर में काफी स्ट्रांग बन सकता है। तुम भागे नहीं, ये भी बहुत अच्छी बात। नीदर बर्ड ने सही बंदे के साथ अपना ब्लड बॉन्ड बनाया था। नीदर को भी नहीं लगा था कि इसके फादर Muchen की इतनी तारीफ करेंगे। अब क्लैन लीडर Muchen को बताते कि लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट काफी ट्रेजर्स वगैरह है, पर वहां पर कुछ खतरे भी हैं। एविल क्लैन ने पास में वहां पर अटैक किया था तो उनकी ऑरा हो सकती है, तो तुम लोगों को सावधान रहना पड़ेगा। Muchen इनकी बात बस ध्यान से सुन रहा था और ये कहते हैं कि तुम लोगों के लिए सबसे बड़ा खतरा वो एविल नहीं बनेंगे, बल्कि जो और क्लैन के डिवाइन बीस्ट हैं वो बन सकते हैं, क्योंकि ट्रेजर्स के लिए पक्का है कि मारा मारी तो होगा ही। इससे भी पता चल रहा था कि अनडाइंग बर्ड का जो ब्लड एसेंस उसके लिए एक ब्लडी बैटल होगा, पर कुछ भी हो जाए इसने सोचा कि वो ब्लड एसेंस वो नाइन नीदर को दिलवा के रहेगा, क्योंकि नाइन नीदर ने इसका कितना हेल्प किया है। अब Muchen भी सोच रहा कि मैं और नाइन नीदर ये दो लोग हो गए, बाकी दो लोग कौन है जो हमारे साथ जा रहे हैं। फाइनली वो दोनों टैलेंटेड लोग यहाँ पर प्रकट होते हैं। एक आदमी था और एक औरत, यानी एक लड़का और दूसरी लड़की। Muchen भी इनकी बॉडी एक पावरफुल प्रेशर फील कर सकता था। दोनों शायद सॉवरिन सेवन स्टार पर पहुंच चुके थे। लड़का तो Muchen को भाव नहीं देता है। लड़की का नाम मोलिंग था और ये अपने भाई को भी इंट्रोड्यूस करती है कि इसका नाम मो फेंग है और Muchen को एक स्माइल देती है। Muchen इसे थैंक्स बोलता है और इसे ये ज्यादा समझ में आता है जो मो फेंग है वो ज्यादा ही पावरफुल है और मोलिंग का ऑरा यहाँ पर सॉवरिन सिक्स स्टार बताया जाता है। फिर ये सोचता है कि इस हिसाब से तो ये जियांग या और किंग्सवान से कमजोर हो गई, तो इसे कैसे वो स्पॉट मिल गया। मो फेंग समझ जाता है कि Muchen क्या सोच रहा है इसकी बहन के बारे में, पर फिलहाल ये कहता है कि देखो तुमको चौथा स्पॉट मिल चुका, तो हम आगे में लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट में साथ में ट्रैवल करेंगे, तो हमें एक दूसरे का हेल्प करना बनेगा। बातें तो ये फ्रेंडली मैनर में करता है, पर आवाज में एक कोल्डनेस था। मोलिंग Muchen से कहती है कि मेरा भाई ऐसे ही बात करता, ज्यादा माइंड मत करना। Muchen भी स्माइल दे देता है। अब क्लैन लीडर कहते हैं कि यहीं पे रहो फिलहाल, दस दिनों बाद लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट खुलने वाला है। अब इधर नीदर बर्ड Muchen की हेल्प करती है और इसे एक जगह मिल जाता है रहने के लिए। यहाँ पर ये अभी भी कल्टीवेट कर रहा था और इन दिनों ये नीदर बर्ड क्लैन के किसी भी लोग से कांटेक्ट नहीं करता, पर नाइन नीदर बीच बीच में इससे मिलने के लिए आते रहती थी। समय बीतता है और शांतिपूर्वक दस दिन निकल जाते हैं।
और मैं पहले ही बता दूं, ये वाला जो सैगा है ये काफ़ी लंबा है, लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट कम से कम सात आठ दिन तो इसमें लगेंगे, तुम मजे से सुनना। बैटल भी इसमें काफ़ी है और मज़ा भी काफ़ी आएगा। दसवें दिन चैन भी बाहर निकलता और उसकी तरफ एक ब्यूटीफुल फिगर काफ़ी तेजी से आ रही थी और ये थी अपनी नाइन निदर। इसके चेहरे एक ब्राइट स्माइल था। पहले जैसे ये चिंतित भी नहीं थे क्योंकि Muchen का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका था और दोनों उस डायरेक्शन में पड़ जाते। साथ में फिलहाल इनके साथ नीदर बर्ड क्लैन के कुछ लोग भी थे और पहले ये नाइन नीदर माउंटेन पर पहुंचते जहां पर क्लैन लीडर और बाकी लोग भी थे। चारों लोग इकट्ठा हो चुके थे। क्लैन लीडर इनको देखते हैं और ये कहते हैं कि लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट अभी अपीयर होने वाला है, मैं स्पेस खोलूंगा, तुम चारों उसमें एंटर कर जाना। और थोड़े समय बीतने के बाद ये एक स्पेस को चीर देते हैं और ये चारों एंटर कर जाते हैं। जाने से पहले इनको ये फिर से कहते हैं कि हमेशा एक साथ ही रहना और ज्यादा रैशली एक्ट मत करना। स्पेस इधर क्लोज हो जाता है और ये चारों एंटर कर चुके थे। मंडीला कुछ बातें इन्हें बताती है कि अब तुम उधर जा रहे हो और मैं हेवन लॉर्ड डोमेन लौट जाऊंगी और फिलहाल मैं इस समय एंशिएंट सेलेस्टियल पैलेस को ढूंढने का कोशिश करूंगी। Muchen इसे थैंक्स बोलते और ये भी अब इधर से निकल जाती है। और एक बात और ये कहते जाने से पहले, जिससे Muchen का चेहरा बदल जाता है, जो कि इसने पहले भी कहा कि तुम अकेले नहीं हो जो सोलर अनडाइंग बॉडी को प्रैक्टिस करता है, पर वो वाला विलेन इसे अभी यहाँ नहीं मिलेगा, वो इसे एंशिएंट सेलेस्टियल पैलेस में मिलेगा। मंडेला का सीधा कहना था कि तुम्हें पावर गेन करना पड़ेगा क्योंकि वो बंदा काफी स्ट्रांग है। Muchen भी कहता है कि मैं समझ चुका हूँ और ये सब पलक पलक झपकते ही बात हुई थी। अंदर Muchen एंटर कर चुका और हाथ को ये कस के बंद करता है कि यहाँ पर मुझे अपने पावर लेवल को बढ़ाना पड़ेगा। अब इनके जाने के क्लैन के लोग बातें करते हैं कि उम्मीद है ये सभी ठीक ठाक वापस आ जाएंगे। इधर सीन शिफ्ट होता है, एक डार्क स्पेस में चार लोग अचानक से प्रकट होते हैं और ये अपने नाइन नीदर, मू चेन, मू फेंग और मू लिंग थे। और नाइन नीदर कहते कि इस डार्क स्पेस में हमारी एनर्जी एब्जॉर्ब होती जाएगी तो हम यहाँ पर ज्यादा देर रुक नहीं सकते। Muchen को देखकर मूलिंग हंसने लगती कि बिग ब्रदर Muchen, आप टेंशन मत लो, इस वॉइड को यानी डार्क स्पेस को पार करके हम लैंड ऑफ डिवाइन बीस्ट में एंटर कर जाएंगे और उसके लिए हमें स्टीड की जरूरत पड़ेगी। Muchen भी सोचता कि भाई ये स्पेस तो पूरा खाली, इसे वो स्टीड कहाँ से मिले? स्टीड मतलब जिस पर आप बैठ के ट्रैवल कर सकते हो।